हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? I hope सब ठीक ठाक होंगे। तो आज का वीडियो है हमारा ड्राइवर्स के अकॉर्डिंग जो यूरोप के लिए ट्राई कर रहे हैं और काफ़ी लोग एजेंटों के पीछे भी घूम रहे हैं। तो आपको आज का ये जो वीडियो मिलने वाला है, ये बगैर किसी एजेंट के आप फ्री में बगैर किसी एक रुपये का चार्ज दिए हुए इस कंपनी में ड्राइवर यूरोप के लिए आ सकते हो। फ्री requirement है और Luxembourg की बहुत बड़ी कंपनी है ये। और स्टार्टिंग जो सैलरी है इस कंपनी में वो है 2300 यूरो से लेके 2900 तक आप अचीव कर सकते हो। लेकिन 2900 आपको आफ्टर वन ईयर के बाद मिलेगा, लेकिन स्टार्टिंग सैलरी 2200 है, इंक्लूडिंग इसमें टैक्स भी है। और अगर आप रूम लेना चाहोगे वहाँ पे तो उसका पैसा अलग से कटेगा, खाने का पैसा है, तो आप वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तक कमा सकते हो इंटरनेशनल truck driver में। और सीई लाइसेंस रिक्वायर्ड है इस कंपनी में और एक्सपीरियंस होल्डर चाहिए इस कंपनी को, ठीक है। तो आपको कैसे अप्लाई करना है इसमें और क्या प्रोसेस है वो वन बाय वन मैं इस वीडियो में पूरा बताऊंगा, ठीक है। और वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में इसकी पूरी आपको लिंक मिलेगी कि आपको कैसे ओपन करना उस साइट को और उसके बाद में आपको कैसे फॉर्म फिल आउट करना है, ठीक है। तो मैं आपको इसका डेमो भी दिखाऊंगा इसमें कि आपको कैसे कैसे अप्लाई करना है, ठीक है। तो वो चीज़ आपको मिलेगी इस वीडियो के माध्यम से, लेकिन वीडियो को पूरा ध्यान से आपको देखना है कि कैसे अप्लाई करना है, क्योंकि बहुत सारे मेरे व्यूअर्स का मेरे को मैसेज आता है कि ये लिंक ओपन नहीं हो रहा है। तो मोस्टली यहाँ की यूरोपियन जो साइट हैं वो आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में खोल सकते हो, क्योंकि फ़ोन में सिक्योरिटी बराबर क्लियर नहीं आती है उनकी, तो ओपन भी नहीं होता है, क्योंकि काफ़ी बड़ी वेबसाइट होएगी तो वो फ़ोन में ओपन नहीं होती है, ठीक है। तो आप बेसिकली क्या करना है, अगर आपको फ्री में आना है तो थोड़ी मेहनत आपको करनी पड़ेगी। सपोज़ आपका कोई भी मित्र है यहाँ पे आजू बाजू में, तो वहाँ पर ई मित्र पे जाके और आप उस चीज़ को one by one fill out करके और भर के भेज सकते हो, ठीक है। तो जब आप इसके लिंक को ओपन करोगे तो उसके बाद में उसमें पूरा फॉर्म फिल आउट होने के बाद में एक मैसेज डेली जो उसमें कंपनी में जितने भी vacancy ओपन होती है उसमें आपको टिक करना है, अपने मेल पे इंफॉर्मेशन आएगी एवरी डे, ठीक है। तो उसको बाद में आप इजीली भर सकते हो, ठीक है। तो आप कोशिश करिए कि आपकी मेल उसमें लिंक हो, उस कंपनी की वेबसाइट में आपकी मेल लिंक हो। मेल अगर लिंक होएगी तो आपको एवरी डे कंपनी में जो भी vacancy आएगी ड्राइवर की, वो आपको उसका मेल का नोटिफिकेशन आएगा, ठीक है। तो उसमें आप आराम से इजीली भर सकते हो। ओके फ्रेंड, तो आगे देखिए आपको कैसे फिल आउट करना है। ओके, तो हाँ दोस्तों, अभी आप देख रहे हो कोटिनाटी Luxembourg driver job के लिए ये वेबसाइट है, ठीक है। गूगल पे आपको ये मारना है। उसके बाद में आपको हम नीचे जाएंगे, drivers truck driver C E want to apply now, ठीक है। इस पर आपको क्लिक करना है। ओके, उसके बाद में खुलेगा कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इस चीज़ को निकलाइज कर देते हैं, ठीक है। तो आपको ये कुछ नहीं करना है, यहाँ पे एक्सपेक्ट ऑल पे क्लिक करना है। ओके, उसके बाद में इसमें है लैंग्वेज। तो आपको, क्योंकि हम Indian हैं तो हमको नीदरलैंड उनकी कोई लैंग्वेज आती नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इंग्लिश करेंगे, ठीक है। इंग्लिश करने के बाद में हम जाएंगे इसके नीचे, ठीक है। ये आप देख रहे हो, ठीक है। तो आपको उसके बाद में नीचे जाना है और देखना है कि क्या-क्या है इसमें। तो हम अभी इसमें पूरा आप देख पा रहे हो, ठीक है। अप्लाई now का यहाँ पे आ रहा है, देखिए आप अप्लाई now. तो उसमें सबसे फर्स्ट में आपको अपना नाम भरना है, यहाँ पे अपना नाम, ठीक है, और लास्ट नाम अगर सर नेम है तो ठीक है। और उसके बाद में इसमें ईमेल आईडी, उसके बाद में अपना फ़ोन नंबर, ठीक है। और इसमें करेक्शन करना आपको अपने वर्क एक्सपीरियंस का, ठीक है। ये जो मैसेज है इसमें आप अपना वर्क एक्सपीरियंस का दे सकते हो कि सर मेरे को इस कंपनी में इतने साल काम किया है, इस कंपनी में इतने साल काम किया है और मेरे इस Driver Job से मैं इंटरेस्टेड हूँ, ठीक है। इसमें ये चीज़ें लिखनी है। दूसरी साइड में आप देख रहे हो, अगर आपको डायरेक्ट एचआर को मेल डालना है, ठीक है, तो यहाँ पे ये जो आप देख रहे हो ईमेल आईडी, इस पे आप डायरेक्ट अपने डॉक्यूमेंट मेल भी कर सकते हो। लेकिन आपकी जो सीवी है वो लेटेस्ट सीवी होनी चाहिए, आपके कॉन्टैक्ट नंबर जो भी आप व्हाट्सअप यूज़ करते हो, वाई वाइबर यूज़ करते हो, वो यहाँ पे आपको मेंशन करना है अपनी सीवी के अंदर, ठीक है। ज़रूरी नहीं है आप यूरोपास सीवी बनाओ, एक अच्छी सीवी होनी चाहिए जो अकॉर्डिंग ड्राइवर का अच्छा एक्सपीरियंस दिखा सकती है, ठीक है। क्योंकि काफ़ी लोग क्या करते हैं कि सीवी एक नॉर्मल ऐसे बना देते हैं कि हाँ ये इतना इतना ये है, तो उसमें पूरा मेंशन होना चाहिए कि आप अगर ज़्यादा मेहनत, आपको ज़्यादा इंग्लिश अगर नहीं आ रही है तो आपको क्या करना है कि अपने एक अच्छे दोस्त के साथ में मिलके और आप एक अच्छी गूगल पे सर्च मार के ड्राइवर के अकॉर्डिंग जो भी समरी होती है उसकी, तो आप कॉपी पेस्ट भी कर सकते हो। और अच्छा सा सीवी होना चाहिए, मेन चीज़ है उसमें इन लोगों को चीज़ें अच्छी दिखनी चाहिए कि हाँ ये डिलीवरी के टाइम में ये करता है, जो भी सिस्टम है वो उसके बाद में आपको यहाँ पे सेंड कर देना है, ठीक है। एक मिनट में आपको फिल आउट करके दिखाता हूँ, ठीक है। आप देख रहे हो इसमें आ रहा है thank you your message it is been sent, ठीक है। तो ये चली गई उनके पास में। और अगर आपको इजीली ये फिल आउट करने के बाद में आपको इस एचआर की जो मेल आईडी दे रखी है ना ये, ठीक है, इस पे आपको अपनी जितने भी डॉक्यूमेंट हैं, आप कुछ लोग क्या करते हैं आधार कार्ड जो भी सर्टिफिकेट हैं, मतलब अपने जो कोरोना के टिक्के लगे हुए थे उनके वो भी सेंड कर देते हैं, तो ऐसी चीज़ मत बनाओ और मत डालो, ठीक है। पैन कार्ड, आधार कार्ड, ये चीज़ हमारी बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है, तो कभी भी आप उस पर मत डालो। आपके वर्क एक्सपीरियंस के रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट है वो उनको शो आउट करो, ठीक है। तो उनसे मीनिंग रहता है उनको कि आपको कितने साल का एक्सपीरियंस है, ठीक है। फिर ये जो नंबर दे रख दे रखे हैं, आप वाइबर और व्हाट्सएप में भी चेक कर सकते हो, उनके साथ में चैटिंग कर सकते हो, ठीक है, कि मैं इंटरेस्टेड हूँ। तो हो सकता है अगर आप लक अच्छा है तो वो लोग रिप्लाई भी देंगे उसमें। Okay friends, bye, take care.